नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पर। साथियों, उज्ज्वला वाला प्रश्न दोबारा से कोर्ट की शरण में जा चुका है, आपको मालूम ही है, क्योंकि पहले इस प्रश्न पर इलाहाबाद हाई कोर्ट का निर्णय आया था सिंगल बेंच का कि आप जिस भी साथी ने, जिस भी दोस्त ने ए और डी ऑप्शन दोनों को marks, किसी को भी marks किया ए और डी में से, तो सबको marks दे दिया जाए। लेकिन यही विवाद की जड़ है, यही विवाद का कारण है कि दोबारा प्रश्न ये तुम्हारा किसमें पहुंच गया, डबल बेंच में पहुंच गया है, और ये हो गया है कि उज्ज्वला वाले प्रश्न को दोबारा से चेंज किया गया है। और मैंने क्या कहा कि उज्ज्वला वाला प्रश्न जो मैंने लिखा हुआ है, उज्ज्वला वाला प्रश्न गेम चेंजर साबित होगा बिल्कुल साथी। कैसे होगा वो मैं आपको अभी समझाता हूँ। अब इसमें जो चैलेंज किया गया है जिस याची के द्वारा, उसने ये कहा है कि यह प्रश्न को हटा दिया जाए, पहली बात तो ये, या फिर इस पर फुल marks दे दिया जाए। उनका ये तर्क है, और तर्क क्या है मैं बताता हूँ। उन्होंने कहा है कि किसी भी प्रश्न के दो ऑप्शन सही नहीं हो सकते, ठीक है, तो इसमें ये विवादित प्रश्न है और विवादित प्रश्न को हटाना ही सही होगा, उचित होगा, या इस पर सभी को फुल marks दिया जाए, ये था इसका मतलब। अब देखो साथियों, जिन्होंने यह प्रश्न का, जिनके पहले से ऑप्शन गलत था, जैसे मान लो कि ए लगाया था उसका तो सही था, जिसका ऑप्शन बी सी डी किसी को भी चूज किया हो उसके लिए यह प्रश्न अगर ये हटता है या फुल marks मिलता है उसके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। जिसने पहले ए ऑप्शन लगाया था उसके लिए घाटा हो जाएगा। रीज़न क्या है, उसको तो फुल marks मिलेगा या हटेगा तो उसका तो एक ही नंबर बढ़ेगा, लेकिन जिसने प्रश्न गलत था या जिसने प्रश्न लगाया था उसका गलत हो गया, उसके बढ़ जाएंगे 0.025 marks. ठीक है, तो साथियों उनके लिए फ़ायदेमंद होगा और जिसका पहले सही था उसके लिए कोई फ़ायदेमंद नहीं रहेगा। और ये प्रश्न विवादित इसीलिए है और ये प्रश्न हटना भी चाहिए। रीज़न क्या है, कोर्ट ने किस आधार पर निर्णय दिया कि एक प्रश्न के दो ऑप्शन सही मान लिए जाएं, कोर्ट ने खुद झगड़े की जड़ पैदा की है और ये प्रश्न अब भी हटना चाहिए तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, इसमें कुछ ज़्यादा चेंज होने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा साथी, इसकी जो डेट है मैंने आपको बता दी थी, 1 से 6 नंबर पे लगा हुआ है 16 march को आपका कौन सा वाला, उज्ज्वला वाला प्रश्न, ये उज्ज्वला वाला प्रश्न छः सोलह march को, और सब कुछ क्लियर हो जाएगा 16 march को ही कि इस प्रश्न में क्या होने वाला है, क्या ये कंटिन्यू रहेगा, मतलब आगे, मतलब इसको कुछ हो सकता है प्रश्न पे या हट जाएगा। ये ऐसा भी हो सकता है कि 16 march को ही केस डिस्पोज हो जाए। रीज़न क्या है कि इस पर कुछ ज़्यादा है नहीं, अगर होगा कंसिडर किया जाएगा तो ये वहीं से निर्णय दे दिया जाएगा कि इसको हटा दिया जाए या फिर इसको फुल marks दे दिया जाए। देखो मैं एक चीज़ और बताता हूँ, आयोग का मन था पहले से ही कि इस प्रश्न को हटा दिया जाएगा, एक प्रश्न ए एक और दो प्रश्न और हटा दिए जाएंगे जिससे बच्चों का विवाद खत्म हो जाए और कोर्ट केस खत्म हो जाए। लेकिन माननीय कोर्ट का जो निर्णय था वो बच्चों के हलक से नहीं उतरा और दोबारा से बच्चे कोर्ट में पहुंच गए। ये सब कुछ सिनेरियो रहा। लेकिन आपको मालूम ही है कि 16 march का जो कोर्ट केस है हमारा वो 106 नंबर पे लिस्टेड हो गया है। अब देखते हैं कि इसकी सुनवाई कितना मतलब कारगर हो पाती है जो याची करता है उनके लिए और सभी के लिए भी। ठीक है साथियों, तो आप टेंशन लेने की जरूरत नहीं। जिनका सही था पहले अगर फुल marks मिलेगा तो उनको कोई ज़्यादा फर्क पड़ेगा नहीं, जिनने बी सी डी चूज किया है उनके लिए 0.025 marks बढ़ जाएंगे। ठीक है साथियों, और 14 march का जो आपका एक और लगा हुआ है court case seven nine one three ninety nine और 7663, ये तुम्हारा जो कोर्ट केस था उसमें क्या होने वाला है, चार प्रश्न हैं, दो जीएस के हैं, दो हिंदी के हैं। इसमें भी उम्मीद है, जहाँ तक मैं समझता हूँ, उम्मीद है एक या दो प्रश्न चेंज होने की। ठीक है साथियों, एक या दो प्रश्न चेंज हो सकता है क्योंकि उसमें भी विवाद है। ठीक है, तो यह सब कुछ सिनारियो है। दूसरा, और दोबारा से मैं बता दूं आपको, जिसने बी सी डी उज्ज्वला में लगाया है उनको 0.25 marks बढ़ जाएंगे और जिनका पहले ओ ए ऑप्शन था उनका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ठीक है साथियों, तो ये सब कुछ सिनारियो को देखते हुए, और अगर ऐसा होता है फुल marks मिल, मिलता है या फिर प्रश्न डिलीट होता है, तो ये, ये मान लेना cut-off जो तुम गलत लगाए बैठे थे उनको थोड़ा सा राहत मिल जाएगी और जो सही था उसको कोई राहत नहीं मिलेगी। और मुझे लग रहा है कि ये कंसीडर किया जाएगा और ये फुल marks दिया जाएगा या फिर आयोग के द्वारा, मतलब कोर्ट के द्वारा, या फिर इसको डिलीट मारा जाएगा। और आयोग इस पे मनसा राजी भी था, लेकिन सब कुछ उल्टा पड़ गया पासा। ठीक है साथियों, तो यही सब कुछ सिनारियो था, मैंने आपको बता दिया, समझा दिया। और आप क्या सोचते हैं इसके बारे में कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। ठीक है साथियों, बहुत बहुत धन्यवाद।